10.4.3 वैचारिक औपनिवेशीकरण। ऊपर हमने देश की अर्थव्यवस्था और औपनिवेशी नीतियों के प्रभाव को देखा, लेकिन औपनिवेशीकरण इससे और आगे लोगों की सोच पर हावी होने का प्रयास करता है। यह कैसे? एक उदाहरण की मदद से समझेंगे। जब अंग्रेज़ों ने भारत में अपना स्थान राज्य स्थापित किया तो उसमें से कई लोगों ने भारतीयों की संस्कृति, इतिहास आदि को जानने, समझने का भरसक प्रयास किया। वे भारतीय संस्कृति और धर्म आदि से काफ़ी प्रभावित भी हुए। उन्होंने कंपनी सरकार से आग्रह किया कि पारंपरिक भारतीय ज्ञान और साहित्य के अध्ययन को संरक्षण देना ज़रूरी है। उनके कहने पर संस्कृत कॉलेज और मदरसे खोले गए। इस विचार के लोग को प्राच्यवादी कहते हैं। प्राच्य यानी पूर्व, अर्थात वे लोग जो पूर्वी संस्कृति से प्रेरित थे। सन 1800 के बाद कंपनी के कई और अधिकारी हुए, जिन्होंने यह माना कि आधुनिक यूरोप का ज्ञान ही जानने योग्य है और यह अंग्रेज़ी के माध्यम से ही हो सकता है। उनका मानना था कि भारतीय ज्ञान की परंपरा किसी काम की नहीं है और उस पर धन खर्च करना व्यर्थ है। इन्हें आंग्लवादी अर्थात अंग्रेज़ी संस्कृति और शिक्षा से प्रेरित लोग कहते हैं। जब अंग्रेज़ी सरकार की शिक्षा नीति बनी, तब आंग्लवादी विचार के लोग अधिक प्रभावी रहे। इनमें सबसे प्रसिद्ध थे थॉमस मैकाले, जिन्होंने सन 1830 में अपनी सिफारिश प्रस्तुत की। मैकाले का कहना था, इस बात को सभी मानते हैं कि भारत और अरब के संपूर्ण देशी साहित्य एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय की केवल एक शेल्फ के बराबर ही है। यूरोपीय काव्य, इतिहास, विज्ञान और दर्शन की पुस्तकों की तुलना में इनमें कुछ भी नहीं है। उसका आग्रह था कि भारतीयों की भलाई इसी में है कि उन्हें विज्ञान, गणित, पाश्चात्य दर्शन आदि की शिक्षा दी जाए ताकि वे अंधविश्वास और बर्बरता से मुक्त हो पाएँ। मैकाले का आग्रह था कि कुछ चुने हुए भारतीयों को अंग्रेज़ी शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि वे अंग्रेज़ी शासन के समर्थक बने और अन्य भारतीयों को भी सिखाएँ। उन्होंने कहा, हमें सर्वाधिक प्रयास एक ऐसे वर्ग के निर्माण के लिए करना चाहिए जो हमारे और हमारी बहुसंख्यक प्रजा के बीच अनुवादक के रूप में काम करें। ऐसा वर्ग जो खून और रंग में भारतीय हो, मगर रुचि, विचार, नैतिकता तथा बुद्धि में अंग्रेज़ हो। यह वर्ग अपनी स्थानीय भाषाओं को परिष्कृत करके उसे आधुनिक विचार व विज्ञान का वाहक बनाए और उसके माध्यम से अपने देशवासियों को भी शिक्षित करे।
औपनिवेशीकरण, एक तुलनात्मक अध्ययन। हमने देखा कि लैटिन अमेरिका, अफ्रीका, इंडोनेशिया, चीन, भारत आदि अलग अलग प्रकार से औपनिवेशीकरण से प्रभावित हुए। एक तरह का औपनिवेशीकरण लैटिन अमेरिका में देखा जा सकता है। लैटिन अमेरिका में रहने वाले अधिकांश मूल निवासी मारे गए और वहाँ यूरोप के लोग आकर बसे तथा अफ्रीका से लोगों को दास बनाकर ज़बरदस्ती वहाँ बसाया गया। यूरोपीय देश इस तरह बसाए गए उपनिवेशों का अपने फ़ायदे के लिए शोषण करना चाहते थे। इसका उपनिवेश के लोगों ने विरोध किया। दास प्रथा, बेगारी और औपनिवेशिक नीतियों के विरोध में स्वतंत्रता आंदोलन सफल रहे। एशियाई देश जैसे इंडोनेशिया व भारत में औपनिवेशीकरण लैटिन अमेरिका से भिन्न था। यहाँ यूरोप के देशों ने अपना राज्य स्थापित किया और स्थानीय अर्थव्यवस्था को अपने हितों के अनुरूप बदला, किंतु इंडोनेशिया और भारत में भी फ़र्क था। इंडोनेशिया में जंगल काटकर बागान बनाए गए, जिनके मालिक हॉलैंड के लोग थे। भारत में भी पहाड़ी क्षेत्रों में इस तरह के बागान बने, लेकिन बाकी क्षेत्रों में लगान और व्यापारिक खेती के माध्यम से किसानों का शोषण किया गया। सबसे महत्वपूर्ण भारत के उद्योगों को पनपने नहीं दिया गया, जिससे भारतीय कपड़ा उद्योगों का विनाश हुआ। चीन की कहानी इन सबसे अलग रही। वहाँ शासक तो चीनी ही बने, मगर चीन के विभिन्न हिस्सों पर यूरोपीय देशों का वर्चस्व था, जहाँ वे शासन की ज़िम्मेदारी के बिना वहाँ के लोगों तथा संसाधनों का दोहन करते रहे। इन सब देशों में औपनिवेशीकरण के प्रतिरोध की कहानी भी भिन्न है। हम खुद लैटिन अमेरिका, चीन, भारत और अफ्रीका के प्रतिरोध की तुलना कर सकते हैं।